दोस्तों, यदि आप कोर्ट कचहरी गए होंगे तो आपने देखा होगा जब अदालत में बहस करते हैं वकील साहब तो वह कहते ये हैं कि सर ये हाई कोर्ट का जजमेंट है, ये Supreme Court का जजमेंट है, उसको दिखा करके जजमेंट को दिखा देते हैं कि ये उच्चतम न्यायालय ने निर्णित किया है, आप भी ऐसे ही कर दीजिए, और उस मामले का फैसला हो जाता है। तो दोस्तों आइए आज की इस वीडियो में यही समझते हैं कि ये आखिर Supreme Court के निर्णय दिखाने से, वहां भी जज बैठे हुए हैं, उनके निर्णय दिखाने से यहां क्यों मान लिया जाता है और उसी आधार पर फैसला क्यों कर दिया जाता है। दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 141 के अनुसार ये कहा गया कि Supreme Court द्वारा घोषित विधि भारत राज्य के सभी न्यायालयों पर आमद होगी। यानी कि Supreme Court जो फैसला करेगा वो नजीर होगा, वो अपने आप में एक कानून होगा और उसका पालन जितनी भी भारत में अदालतें हैं, जितनी भी निचली अदालतें हैं, वो सभी उसको कानून के रूप में लेंगी, उसका पालन करेंगी। इसी के आधार पर Supreme Court के फैसले की इतनी वैल्यू होती है। अगर आपसे संबंधित मामले में Supreme Court का कुछ फैसला आया होता है तो उसे कोर्ट में पेश किया जाता है कि ये देखिए हुजूर, Supreme Court का फैसला आ गया और Supreme Court का फैसला नजीर है, कानून है, ये अनुच्छेद 141 में स्पष्ट कहा ही गया है। तो इसी आधार पर वहां आपकी भी सुनवाई हो जाती है और आपको रिलीफ मिल जाती है। लेकिन दोस्तों यहां बात एक ये आती है कि चलिए ठीक है, Supreme Court ने एक फैसला दिया, अब फैसला तो दे दिया Supreme Court ने, अब वो कानून हो गया, वो सभी न्यायालयों पर आमद होगा, लेकिन उस केस में क्या परिस्थिति थी और फिर आपके केस में कोई दूसरी परिस्थिति हो, या समय के अनुसार भाई जब संविधान में संशोधन हो रहा है तो कोई एक जो फैसला सुनाया गया है वो थोड़ी है कि सदियों तक वो सही ही होगा, उसमें कुछ बदलाव भी हो सकते हैं। तो इसके लिए क्या व्यवस्था बनाई गई है दोस्तों? इसके लिए भी व्यवस्था बनाई गई है। इसके लिए Supreme Court ने अपने एक वाद की सुनवाई के दौरान, जो वाद था बंगाल यूनिटी कंपनी लिमिटेड बनाम बिहार राज्य के मामले में, सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय किया कि उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों पर आमद होगी, परंतु उच्चतम न्यायालय स्वयं अपने निर्णय से बाध्य नहीं है और उचित मामले में वह अपने पूर्ण निर्णय को बदल भी सकता है। यही से मामला होता है। जैसे Supreme Court ने जो फैसला दिया वो नजीर हो गया, वो अपने आप में एक कानून हो गया, लेकिन साथ ही इस मामले में Supreme Court ने ही स्पष्ट कहा बंगाल यूनिटी कंपनी लिमिटेड बनाम बिहार राज्य के मामले में कि भैया उस समय की जो परिस्थिति थी उस समय से हमने आपको फैसला दिया था, उसे कानून की तरह आप प्रयोग कीजिए, लेकिन अगर मुझे लगेगा कि हाँ इसमें कुछ अभी संशोधन किया जा सकता है, दूसरे तरह से फैसला दिया जा सकता है, तो हम उसके लिए बाध्य नहीं, अपने निर्णय के लिए स्वयं बाध्य नहीं है। पूरे सभी न्यायालयों में तो वो कानून माना जाएगा, लेकिन Supreme Court बाध्य नहीं है कि Supreme Court ने कोई फैसला दिया है, आप जाकर उसी Supreme Court में वो रूलिंग लगा दे कि आपने तो पहले ये फैसला दिया था, अब ये क्यों दे रहे हैं, वो बात नहीं है। वहाँ मान्य Supreme Court की रूलिंग नहीं होगी, वह उसको बदल भी सकता है। जो नया बदलेगा उस मामले में वही सारे न्यायालयों पर मान्य होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सभी के लिए नॉलेजेबल रहा होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।